नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ kela khane ke fayde और नुकसान। केला खाने के क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। पाचन स्वस्थ, यानी पाचन स्वस्थ के लिए केले के फ़ायदे बहुत हैं। केला फाइबर से समृद्ध होता है जो पाचन तंत्र को ठीक रखने में मदद करता है। फाइबर की वजह से भोजन सही तरीके से पच जाता है और मल निकासी की प्रक्रिया आसान हो जाता है। इसके अलावा फाइबर कब्ज जैसी पेट संबंधी समस्याओं से भी निजात दिलाने का काम करता है। केले में रेसिस्टेंट स्टार्च भी पाया जाता है जो पेट के लिए फायदेमंद माना जाता है। ऊंच रक्तचाप, ऊंच रक्तचाप को नियंत्रित करने के लिए भी केले के गुण देखे जा सकते हैं। केले में भरपूर मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है। पोटेशियम रक्त वाहिकाओं की दीवारों को आराम पहुंचाकर रक्तचाप को कम करने का काम करता है। हृदय स्वस्थ, हृदय स्वस्थ के लिए भी केला खाने के फायदे देखे गए हैं। यह पोटेशियम जैसे पोषक तत्वों से समृद्ध होता है जो दिल का दौरा, स्ट्रोक और हृदय रोगों से होने वाली मौतों को कम कर सकता है। अध्ययन में पाया गया है कि शरीर में पोटेशियम की कम मात्रा उच्च रक्तचाप को बढ़ा सकती है, स्ट्रोक का कारण बन सकती है। मस्तिष्क स्वस्थ, मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए भी केले के फायदे बहुत हैं। यह विटामिन बी सिक्स से समृद्ध होता है जो मस्तिष्क की कार्यप्रणाली को बेहतर बनाने का काम करता है। एक अध्ययन के अनुसार विटामिन बी सिक्स की कमी वयस्कों में मस्तिष्क की कार्यप्रणाली को कमजोर कर सकती है। इसके अलावा केला मैग्नीशियम से भी समृद्ध होता है जो नर्वस सिस्टम पर प्रभावी असर डाल सकता है। मस्तिष्क को स्वस्थ रखने के लिए आप रोजाना केले का सेवन कर सकते हैं। हड्डी स्वस्थ, हड्डियों के लिए भी केला खाने के फायदेमंद देखा जा सकता है। यह कैल्शियम से समृद्ध होता है और हड्डियों के विकास को मजबूती के लिए कैल्शियम की अहम भूमिका होती है। हड्डियों के लिए स्वस्थ के लिए यहाँ केले के मौजूद मैग्नीशियम की अहम भूमिका देखी जा सकती है। मैग्नीशियम एक खास पोषक तत्व है जो हड्डियों को विकास में मजबूत करता है, साथ ही यह शरीर में कैल्शियम के प्रवाह में भी मदद करता है। एनीमिया, एनीमिया एक घातक बीमारी है जो शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की कमी से होती है। लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में फोलेट महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। शरीर में फोलेट की कमी एनीमिया का कारण बनती है। केला एक गुणकारी फल है जो फोलेट से भरपूर होता है। एनीमिया से बचने के लिए आप अपने आहार में केले को ज़रूर शामिल करें। तनाव। तनाव से छुटकारा पाने के लिए भी केले का सेवन किया जा सकता है। इसमें पोटेशियम मौजूद होता है जो रक्तचाप को नियंत्रित कर तनाव से मुक्ति दे सकता है। इसके अलावा इसमें विटामिन बी भी होता है और एक रिपोर्ट के अनुसार विटामिन बी सप्लीमेंट व्यावसायिक तनाव को कम करने और कार्य क्षमता को बढ़ाने में अहम भूमिका निभा सकता है। बढ़ाता है ऊर्जा। देखिए, केला जो है ऊर्जा भी बढ़ाता है। कैसे? शरीर में ऊर्जा के प्रभाव को बढ़ाने में केला खाने के फायदेमंद देखे जा सकते हैं। इसके प्रति 100 ग्राम में नवासी कैलोरी होता है, जिसमें आप ऊर्जावान महसूस करेंगे। यह एक पौष्टिक आहार है जो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन जैसे पोषक तत्वों से भी समृद्ध होता है। ये सभी तत्व मिलकर शरीर में ऊर्जा को बढ़ाने का काम करेंगे। आँखों के लिए देखिए, आँखों के स्वास्थ्य के लिए भी केले के फायदे बहुत हैं। केला अन्य जरूरी पोषक तत्वों के अलावा कैरोटीनाइड से भी समृद्ध होता है, जो विटामिन ए के रूप में भी माना जाता है। विटामिन ए आँखों के लिए भी जरूरी तत्व माना जाता है। यह आँखों के रेटिना में पिगमेंट को बढ़ाने का काम करता है। इसके अलावा विटामिन ए कम रोशनी में भी साफ देखने में मदद करता है। आँखों के स्वास्थ्य के बरकरार रखने के लिए आप रोज़ाना केले का सेवन कर सकते हैं। मासिक धर्म के समय दर्द। मासिक धर्म के दौरान दर्द से निजात पाने के लिए भी केले खाने के फायदे देखे गए हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार शरीर में पोटेशियम की कमी से शरीर में ऐंठन की समस्या हो सकती है। केले में पोटेशियम होता है जो मासिक धर्म के समय भी पेट में जो ऐंठन होती है उसको छुटारा छुटकारा दिलाने में काफ़ी मदद कर सकता है। इसके अलावा केला विटामिन बी सिक्स से भी समृद्ध होता है, जो खासकर महिलाओं के लिए महत्वपूर्ण माना गया है। विटामिन बी सिक्स मासिक धर्म को सरल बनाने में मदद कर सकता है। अब आपको हम बताएंगे केले के नुकसान क्या हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि केला गुणकारी फल नहीं है, लेकिन इसका अत्यधिक सेवन आपको समस्या ला सकता है। यानी केला फायदेमंद है, लेकिन आपको अधिक नहीं खाना है एक ही बार। केला फाइबर का बड़ा स्रोत है और अधिक मात्रा में फाइबर का सेवन गैस, पेट में ऐंठन और पेट फूलने की समस्या का कारण हो सकता है। यदि आप केला ज़्यादा खाते हैं तो गैस, पेट में ऐंठन और पेट फूलने की समस्या हो सकता है आपको। अत्यधिक फाइबर जो है शरीर में आयरन, जिंक, मैग्नीशियम और कैल्शियम के अवशोषण में बाधा बन सकता है। पोटेशियम का भी अच्छा स्रोत है। पोटेशियम की अधिक, अत्यधिक जो है मात्रा हाइपरक्लेमिया का कारण बन सकता है। इसलिए कहने का मतलब है केला का नुकसान यही है कि आप केला ज़्यादा ना खाएं, थोड़ा-थोड़ा मात्रा में रोज़ खाएं, सही रहेगा। तो दोस्तों आपको हम बताएं केले खाने के फ़ायदे क्या हैं और नुकसान क्या हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।